दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में बैंक स्टेटमेंट को रिकंसाइल किस प्रकार करते हैं और बैंक बैलेंस को हमारी बुक्स में जो बैंक बैलेंस आ रहा है उसको किस प्रकार हम मैच करते हैं, अगर कोई डिफरेंस आता है तो उस डिफरेंस को हम किस तरीके से रिकंसाइल करेंगे। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है टोटली प्रैक्टिकली रहने वाली है ओरिजिनल बैंक स्टेटमेंट के साथ में। तो दोस्तों अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो, बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को प्रैक्टिकल तरीके से सीखना चाहते हो तो आज की इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों में शेयर भी कर देना। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है, पहली बार आप हमारे चैनल पर आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि दोस्तों हम इस चैनल पर टैली सॉफ्टवेयर और बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की प्रैक्टिकल वीडियो अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों मैंने बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में इस कंपनी में बैंक स्टेटमेंट की एंट्री करके रखी हुई है। तो सबसे पहले हम हमारे बुक्स में यानी कि बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में बैंक के लेजर को ओपन करेंगे। लेजर को ओपन करने के लिए हम डिस्प्ले पर जाएंगे। डिस्प्ले पर जाने के बाद अकाउंट्स पर जाएंगे और उसके बाद में लेजर पे, या आप अगर मेन डैशबोर्ड पर हो तो कंट्रोल के साथ एल एम शॉर्टकट यूज कर सकते हैं, तो डायरेक्टली हम अकाउंट लेजर पर आ जाएंगे। और उसके बाद में सिलेक्ट अकाउंट में हमने बैंक ऑफ इंडिया को सिलेक्ट कर रखा है और उसके बाद में हमें जो फाइनेंशियल ईयर है बीस इक्कीस की स्टेटमेंट हम मिलान कर रहे हैं, तो एक चार बीस से लेके एंड डेट इकतीस तीन दो हजार इक्कीस तक ये पीरियड आपको विशेषकर ध्यान में रखना है भी इस पीरियड में कोई गलती ना हो जाए, अदरवाइज हमारा जो स्टेटमेंट है वो उसमें डिफरेंस आएगा। तो उसके बाद में सर इसको एफ टू के साथ ओके कर देंगे। तो ये तो है हमारी बुक्स की ट्रांजैक्शन जो हमने वाउचर को देख के करके रखी हुई है। और उसके बाद में हम चलते हैं बैंक स्टेटमेंट की तरफ से। ये जो स्टेटमेंट है ये हमें बैंक की तरफ से मिली हुई है। तो ये भी हम सबसे पहले देखेंगे फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस के स्टेटमेंट को, एक चार बीस से लेके इकतीस तीन दो हजार इक्कीस तक का। दोस्तों अगर हम बैंक स्टेटमेंट के हिसाब से अगर Closing Balance देखें तो हमारा बैंक में जो बैलेंस अभी आ रहा है वो तिरपन हजार रुपये का बैलेंस आ रहा है। यानी कि बैंक की तरफ से अगर देखा जाए तो तिरपन हजार रुपये हमारा बैंक ऑफ इंडिया के अंदर इकतीस मार्च दो हजार इक्कीस तक जमा है। अगर हम बुक्स को देखें तो बुक्स हमारा यही कह रहा है भी आपका इकतीस तीन दो हजार इक्कीस तक का बैंक में उनतालीस हजार चार सौ साठ रुपये बैंक में पैसा पड़ा है। तो दोस्तों इन दोनों में अभी ये डिफरेंस आ गया, बुक्स कुछ अलग बोल रही है और जो बैंक की स्टेटमेंट में उसमें थोड़ा डिफरेंस आ रहा है। ये डिफरेंस क्यों आ रहा है, इसको मिलान करते हैं। इसको मिलान करना ही Bankreconciliation Statement बोलते हैं। चलो दोस्तों हम मिलान करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जो हमारी बुक्स में ट्रांजैक्शन है सबसे पहले उसको देखेंगे। हम कुछ बैंक स्टेटमेंट से बुक्स को नहीं मिलाएंगे, जबकि बुक्स से स्टेटमेंट को मिलान करना शुरू करेंगे। तो दोस्तों पहली जो हमारे पास ट्रांजैक्शन आ रही है वो पचास हजार रुपये की एक फरवरी में। तो आप यहाँ पे देख रहे हो हमने एक फरवरी के अंदर कैश जमा करवाया पचास हजार रुपये का। तो अब ये स्टेटमेंट में एंट्री हम देखते हैं तो ये भी हमारी स्टेटमेंट में पचास हजार रुपये की एंट्री आ रखी है, तो इसका मतलब ये ट्रांजैक्शन हमारी मिली हुई है। और उसके बाद में हमने पाँच हज़ार रुपये का एक चेक दिया हुआ है, चेक नंबर एक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसको कलर कर देंगे, जैसे पचास हज़ार रुपये की ट्रांजेक्शन हमारी मैच होगी तो इसको हमने येलो कर दिया। उसके बाद में चेक नंबर दो सौ दस एक सौ एक हमने इशू किया पाँच हज़ार रुपये का, तो दो सौ एक सौ एक रुपये पाँच हज़ार रुपये का ये भी मैच हो गया। उसके बाद इसको भी हम यहाँ से कलर कर देंगे। उसके बाद चेक नंबर दो है हमारा चार हज़ार रुपये का, तो चेक नंबर दो चार हज़ार रुपये की ये ट्रांजेक्शन भी हमारी मैच होगी, इसको भी हम कलर कर देंगे। उसके बाद में चेक नंबर तीन है आठ हज़ार रुपये का पाँच मार्च को, तो तीन नंबर चेक आ गया आठ हज़ार रुपये का, ये भी हमारा बैंक में एंट्री शो हो रही है। उसके बाद में हमने चेक नंबर दो सौ दस एक सौ पाँच, तो दोस्तों इसमें देख रहे हो एक नंबर चेक आ गया, दो नंबर चेक आ गया, तीन आ गया, उसके बाद में सीधा पांच नंबर चेक है, यानी कि चार नंबर चेक अभी इसमें नहीं आया है। और जबकि हमारी बुक्स में चार नंबर चेक हमने इश्यू किया हुआ है, लेकिन पांच नंबर का आ रहा है सात हजार रुपये का, तो इसको टिक करेंगे, यानी कि अब ये हमारा जो पाँच हजार रुपये का चार नंबर चेक है वो इस स्टेटमेंट में नहीं है। और उसके बाद में पांच नंबर तो हमारा आ ही चुका है, उसके बाद में छह नंबर चेक भी नहीं है और सात नंबर चेक भी नहीं है। तो अगर हम बुक्स की हमारी डेबिट साइड देखें तो टोटल पिचहत्तर हजार रुपये का टोटल है, लेकिन बैंक की क्रेडिट साइड का टोटल देखें तो इसमें सत्तर हजार रुपये का टोटल है। यानी कि अब ये जो दो हजार रुपये की ट्रांजैक्शन है ये बैंक की स्टेटमेंट में तो है लेकिन हमारी बुक्स में नहीं है। तो दोस्तों अगर आपके बैंक की स्टेटमेंट में ये एंट्री आ रही है लेकिन बुक्स में एंट्री नहीं आ रही है, तो इसका मतलब हो गया ये ट्रांजैक्शन हमने करनी भूल गए हम। तो जैसे हम स्टेटमेंट को देखेंगे तो हमारी ये एंट्री पकड़ में आ जाएगी भी शंकर सिंह हमारा कोई कस्टमर है, उससे हमें ये दो हजार रुपये का चेक मिला है। हालांकि इकतीस तीन की एंट्री है, हमें पता नहीं चला, तो हमने बैंक की स्टेटमेंट को देख के इसकी एंट्री कर देंगे। तो सबसे पहले हम बुक्स में इसकी एंट्री हम कर देंगे। एंट्री के लिए हम ट्रांजैक्शन पर जाएंगे, उसके बाद में रिसिप्ट पर जाएंगे, ऐड करेंगे, डेट यहाँ पे देंगे इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस की, और यहाँ पर वाउचर नंबर जो हमें चेक रिसीव्ड हुआ है इसका ग्यारह पचपन सैंतालीस चेक नंबर यहाँ पे डालेंगे। और उसके बाद में जो हमारा कस्टमर है शंकर सिंह, इसके हम क्रेडिट करेंगे और उसके बाद में बैंक ऑफ इंडिया को डेबिट करेंगे। अब वापस हमारा बैंक ऑफ इंडिया का लेजर हम ओपन करेंगे, कंट्रोल एस के साथ हम शॉर्टकट यूज करेंगे। तो अभी हम देख रहे हैं हमारा जो डेबिट साइड का बुक्स का डेबिट साइड का बैलेंस और बुक्स स्टेटमेंट का क्रेडिट साइड का बैलेंस सत्तर हजार रुपये मैच हो गए। इसका मतलब हमारी जो डेबिट साइड है वो बिल्कुल सही है। अब बात आती है क्रेडिट साइड की। तो दोस्तों अभी हम देख रहे हैं हमने जो ये जो चार नंबर चेक जो हमने दिया है कमल सिंह को, ये हमारी स्टेटमेंट में नहीं आ रहा है, जबकि हमने चार नंबर कमल सिंह को हमारा कोई एम्प्लॉई है उसको दिया हुआ है तीस तारीख का। लेकिन अब ये हुआ क्या, जैसे ही हमने कमल को चेक दिया तीस तारीख ने, चेक हो सकता है कमल सिंह ने अभी बैंक में लगाया ना हो, या हो सकता है कोई क्लियरिंग के कारण ये जो आगे चला गया हो, तो कुछ भी रीजन हो सकता है। लेकिन हमारा काम था तीस तारीख तक को पेमेंट देने का, हमने तीस तारीख को चेक इशू कर दिया, बुक्स में एंट्री भी कर ली, लेकिन बैंक की स्टेटमेंट में ये पैसा अभी तक नहीं निकला है। तो दोस्तों अगर हम बाद में बैंक से हमने नेक्स्ट साल की यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2021-22 की स्टेटमेंट जब हमने निकलवाई तो हमें पता चला भी उसके अंदर भी ये हमारी जो स्टेटमेंट है 4 नंबर का जो चेक है वो 8 अप्रैल को इशू हुआ है, यानी कि ये जो पैसा है वो हमारा बैंक में से 8 अप्रैल को निकला है, यानी कि इस, इस कस्टमर ने, इस पार्टी ने बैंक में 8 अप्रैल को चेक लगाया है, तो पैसा हमारा 8 अप्रैल को निकला है, जबकि हमारी बुक्स के अकॉर्डिंग ये कह रहा है ये पैसा 30 तारीख को ही निकल गया। तो दोस्तों इसकी डेट हम रिकंसाइल में डाल देंगे, ये हमारे अनक्लियर्ड चेक है जो भी है। तो बैंक को रिकंसाइल करने के लिए हमें सबसे पहले एक ऑप्शन को चालू करना पड़ता है बिजी सॉफ्टवेयर में। इसके लिए हम एडमिनिस्ट्रेटर पर जाएंगे, कॉन्फ़िगरेशन पर जाएंगे और उसके बाद में फीचर एंड ऑप्शन आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसमें हम अकाउंट्स को सिलेक्ट करेंगे, तो अकाउंट्स को सिलेक्ट करेंगे तो आप यहाँ पर देखोगे बैंकिंग ऑप्शन में आपको ये ऑप्शन दिखाई देगा बैंक रिकंसिलेशन का। इस पर हमें टिक करना है। जैसे हम इसको टिक करेंगे ओके कर देंगे, यानी कि सेव कर देंगे इसको और इसको एग्जिट कर देंगे। तो अब हम जाएंगे डिस्प्ले पर, और डिस्प्ले पर हम जाएंगे तो आप यहाँ पर देख रहे हो ये बैंक रिकंसिलेशन का ऑप्शन है जो ऐड हो गया है। हम इस पर इंटर प्रेस करेंगे और उसके बाद में आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे। सबसे पहले हम इस पर शो ऑल एंट्रीज पर क्लिक करेंगे, इंटर प्रेस करेंगे तो बैंक ऑफ इंडिया हमारा सेलेक्ट है ही। उसके बाद में पीरियड हम चेंज करेंगे और इसको एंटर प्रेस करेंगे तो वो सारी ट्रांजैक्शन हमारे पास आ गई है। तो अब हमें देखना है भी जो हमारे क्लियर हो चुके हैं, जो जो ट्रांजैक्शन हमारी बुक्स में भी है और हमारे स्टेटमेंट में भी है, तो सबसे पहले उनको क्लियर कर देंगे। अब जैसा कि हमारे जो पचास हज़ार रुपये की जो ट्रांजैक्शन है वो 1 फरवरी 2021 को है और ये हमारी ट्रांजैक्शन है जो हमारे बैंक स्टेटमेंट में भी 1 फरवरी 2021 को है। तो अब यहाँ पर हमको इसको क्लियर करना है, तो क्लियर करेंगे तो उस एंट्री पर आके हम F4 button का यूज करेंगे। तो जैसे F4 button का यूज करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन पूछेगा फीड क्लियरिंग डेट में क्लियरिंग डेट, यानी कि आपकी बैंक में डेट क्या है। तो बैंक में भी डेट भी 1 फरवरी को है, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ये जो सारी ट्रांजैक्शन हमारी 1 फरवरी को आ गई। इस तरीके से ये भी एंट्री हमारी 2 तारीख को ही बैंक में है, F4 करेंगे 2 तारीख में ही है। इस तरीके से ये एंट्री भी हमारी 2 तारीख में है तो इसको भी F4 हम कर देंगे। उसके बाद में 3 तारीख वाला चेक भी हमारा 5/3 में सही है, 5/3 में भी कर देंगे। लेकिन अब ये जो 4 तारीख वाला जो चेक है ये बुक्स में तो है 30/3/2021 की एंट्री, लेकिन स्टेटमेंट में इसकी जो ट्रांजैक्शन है वो 4 नंबर की 8 अप्रैल 2021 यानी कि ये नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में चला गया है। उसके बाद में अब ये जो 4 नंबर चेक है ये हमारा बुक्स में तो एंट्री हमने कर दी है लेकिन ये स्टेटमेंट में नहीं है, क्योंकि ये जो हमारी जो फाइनेंशियल ईयर का नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में जाके क्लियर हुआ है 4 नंबर, तो इसको हम अभी यहाँ पे छोड़ देंगे। उसके बाद में 5 नंबर चेक है, बुक्स में 31/3/2021 की एंट्री है और 5 नंबर में वो स्टेटमेंट भी 31 तारीख को ये चेक क्लियर हो गया है, तो इसकी ट्रांजैक्शन भी हम F4 करके इकतीस तारीख रखेंगे। और उसके बाद में जो छः नंबर चेक है वो भी हमारा स्टेटमेंट में नहीं है और सात नंबर भी नहीं है, क्योंकि ये जो दोनों तीनों चेक है ये नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में क्लियर हुए हैं, तो इनको भी हम छोड़ देंगे। और उसके बाद में ये जो पचास पच्चीस हज़ार रुपये हमने कैश डिपॉजिट करवाया है, तो ये भी हमारी एंट्री है जो बैंक में इकतीस तारीख को एफ फोर करेंगे और ये भी हमारा इकतीस तारीख में इसकी जो ट्रांजेक्शन है इकतीस तारीख को ये दो हज़ार रुपये चेक की एफ फोर करेंगे और इकतीस। तो अभी आप देख रहे हो यहाँ पर जो क्लियर डेट है वो यहाँ पर आ चुकी है सारी। अब जिसके आगे डेट नहीं लिखी इसका मतलब ये जो तीन ऐसे चेक हैं जो अभी क्लियर नहीं हुए, एक ये चेक है, एक ये चेक है, इन्हीं तीनों का डिफरेंस हमारा बुक बैलेंस और जो बैंक स्टेटमेंट का आ रहा है उसका बैलेंस डिफरेंस आने का रीजन यही है। तो हम इसको वापस यहाँ से बैक करेंगे। तो अब वापस हम जाके देखें भी शो अनक्लियर्ड एंट्रीज, इस पर इंटर प्रेस करेंगे, बैंक को सिलेक्ट करेंगे और हम एंड तक देखेंगे तो आपको वो तीन ट्रांजैक्शन शो करेगा कि ये आपकी जो ट्रांजैक्शन है ये बैंक में इस फाइनेंशियल ईयर के दौरान क्लियर नहीं हुई है और आपने बुक्स में एंट्री इसकी ऑलरेडी कर चुकी है, क्योंकि ये इसी तारीख को हमें चेक इशू भी किए हुए हैं। तो इस तरीके से हम इसके बैंक को रिकन शो क्लियर एंट्री अगर हम देखेंगे सारी तो ओनली आपको क्लियर एंट्री दिखाएगा, जो क्लियर एंट्री आपकी नहीं हुई है, अनक्लियर्ड है, वो इसमें शो नहीं करेगा। तो इसे हम बोलते हैं बैंक को रिकंसाइल करना, क्लियर्ड बैंक एंट्री, यानी कि जो हमारी बुक्स में भी एंट्री है और बैंक स्टेटमेंट में भी एंट्री है, दोनों की एंट्री मिलान हो चुका है। और अनक्लियर्ड का मतलब जो हमारी बुक्स में तो एंट्री है लेकिन बैंक की स्टेटमेंट में नहीं है ये। तो दोस्तों ये कुछ जरूरी नहीं है भी हमने जो इशू किया है वही चेक क्लियर नहीं होते। कई बार ऐसा भी होता है भी हमारे पास कोई चेक आ गया, उसकी एंट्री हमने हमारे बुक्स में तो कर ली लेकिन वो एंट्री बैंक की स्टेटमेंट में अभी तक नहीं आई। क्योंकि नहीं क्योंकि हो सकता है वो नेक्स्ट किसी अलग मतलब बैंक का चेक हो, हमारा बैंक अलग हो तो क्लियरिंग में चला जाता है, तो उसमें एक या दो तीन लग जाते हैं, तो उसकी वजह से वो भी हमारा नेक्स्ट ईयर में जाके हमारे बैंक की स्टेटमेंट में शुरू होता है शो होना। दोस्तों अगर हम ऑल ओवर अगर बैलेंस की बात करें तो जैसे कि हमारे अभी बुक्स में जो बैलेंस आ रहा है वो इकतालीस हजार चार सौ साठ रुपये का आ रहा है। अगर हम दोनों सालों का बैलेंस मिलान करके देखें फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस का और इक्कीस बाईस का, तो आगे जाके आपका जो बैलेंस है वो इकतालीस हजार चार सौ साठ यहाँ पर मैच हो जाएगा, क्योंकि वो ये जो तीन चेक है ग्यारह हजार पाँच सौ चालीस रुपये के अमाउंट के, वो पिछले फाइनेंशियल ईयर में क्लियर न होने के बजाय ये नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में आ गए हैं। तो ऑल ओवर आपका जो बैलेंस है वो बुक्स के साथ कहीं ना कहीं जाके मैच हो जाएगा। दोस्तों ऐसा नहीं करना भी आपको बैंक स्टेटमेंट मिलाने के चक्कर में कहीं आप जो अनक्लियर चेक हैं वो उसको बुक्स में से हम डिलीट कर दें, ये सोचें भी ये तो financial year next financial year में क्लियर हुए हैं, इसमें हमें करने की जरूरत नहीं है, इसको भी हम हमारे बिजी सॉफ्टवेयर में भी नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में मतलब एंट्री कर देंगे। ऐसा नहीं करना। अगर आपने बुक्स में आपके फाइनेंशियल ईयर डेट के अकॉर्डिंग आपने एंट्री कर दी है, चेक इशू कर दिया है, तो आपको बुक्स में भी एंट्री उसी डेट को ही करनी पड़ेगी, ताकि आपका ये जो डिफरेंस आएगा कोई बात नहीं है, ये इस तरीके से हम रिकंसाइल करके इसको रख सकते हैं ताकि हमें पता चलता रहे ये जो अमाउंट है अभी हमारी बैंक से निकलने वाली बकाया पड़ी है।
तो दोस्तों आज की वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो नॉलेजेबल लगी हो, अगर वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा दोस्तों तो प्लीज़ वो भी कर लेना, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए इसी टाइप की वीडियो लाते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।